नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का TheBooksclub में स्वागत है। मित्रों, आज ये भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था का प्रैक्टिस सेट फोर है। इससे पहले हमने तीन वीडियो अपलोड कर दिए हैं। मित्रों, सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, स्टूडेंट तैयारी तो कर लेता है लेकिन प्रैक्टिस करने के लिए उसके पास समय नहीं बचता। अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो कैसे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और चूँकि आपने पहले से तैयारी कर रखी है तो हमारे आंसर देने से पहले आप अपने आंसर को क्लिक करेंगे तो उससे आपको पता चले कितने क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, ये चीज़ें जो है संविधान की जो है उद्देशिका और जो है विशेषता एवं नागरिकता से रिलेटेड जो है 28 क्वेश्चन है। इससे रिलेटेड और वीडियो बनाएंगे जिसमें इससे रिलेटेड लगभग 100 क्वेश्चन होंगे जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं और लगातार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्न शब्दों पर विचार करिए। तो कौन-कौन से हैं, समाजवादी, दूसरा प्रजातांत्रिक और तीसरा सार्वभौमिक और चौथा धर्मनिरपेक्ष। सही शब्दों को विचारानुसार क्रम में दीजिए। तो सबसे पहले कौन सा शब्द आया था इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले आता है, इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग सब पहले सार्वभौमिक आया, फिर उसके बाद समाजवादी, फिर उसके बाद जो है धर्मनिरपेक्ष और उसके बाद लास्ट में है प्रजातांत्रिक। पहले क्या है, सार्वभौमिक, सामाजिक, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। ये भी बीपीएससी 2008 में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान के निम्न-, निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद दो के अनुसार। संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? तो अनुच्छेद दो के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट अगला, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में निम्नलिखित शब्दों में से कौन से शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए थे? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, देखिए मेंस में पूछा गया है यूपी पीसीएस में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। पहला और तीसरा जो है शब्द ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़े गए। पहला है समाजवाद और दूसरा है पंथ निरपेक्षता। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है क्या है इसका सही अर्थ? तो इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में, भारत के संविधान के अमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। डी यानी सामाजिक तथा आर्थिक न्याय, विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अवसर की समानता और व्यक्ति की प्रतिष्ठा, ये चारों पॉइंट सही हैं। भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है, सामाजिक तथा आर्थिक न्याय मिलना चाहिए उसे, विचार तथा व्यक्ति की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, अवसर की समानता और व्यक्ति की प्रतिष्ठा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा हम भारत के लोग शब्दों से। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है हम भारत के लोग शब्दों से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा सही है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा सही है? समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे, क्योंकि ये तो बाद में जोड़े गए। नेक्स्ट अगला, कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य है। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना। कल्याणकारी राज्य का उद्देश्य क्या होता है? अधिकतम संख्या का अधिकतम कल्याण सुनिश्चित करना। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। ऑप्शन नंबर बी में क्या है? पहला, दूसरा और चौथा। पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतर्गतता उद्देशिका बना, नंबर वन। नंबर टू, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। और नंबर फोर, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। पहले में क्या, पंडित नेहरू द्वारा ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंतर्गतता उद्देशिका बना। सेकंड, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। डी फोर, चौथा नंबर है, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? भारतीय गणतंत्र की 26/11/1950 की सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया? यूपीपीसीएस मेंस में पूछा गया। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकात्मक लोकतंत्रात्मक गणराज्य। भारतीय गणतंत्र की 26/11/1950 की सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया? तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। मित्रों एक चीज़ और बताना चाह रहे हैं, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है, मेहनत अच्छी लग रही है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर ज़रूर करिएगा और जो है लाइक शेयर कमेंट भी ज़रूर करिएगा। और चैनल अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। क्योंकि यूपीएसआई का एग्ज़ाम आ रहा है, उससे रिलेटेड हमने और सारे वीडियो बनाए, जैसे अर्थशास्त्र से रिलेटेड, महिला और मूल विधि से रिलेटेड भी हमने लेटेस्ट वीडियो डाले हैं। आप देखिए, सब वन लाइनर हैं, बहुत कम समय लगेगा और आ, आपकी अच्छी तरीके से तैयारी भी हो जाएगी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन सही है? इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। निम्न में से कौन सा सही है? सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, ऑप्शन नंबर डी। भारत के संदर्भ निम्न से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? तो भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही भाव व्यक्त करता है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अखंडता। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? अखंडता। नेक्स्ट अगला, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लोक कल्याण। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी, लोक कल्याण, लोक कल्याण। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? तो मुंबई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया। नेक्स्ट अगला, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अध्यक्षात्मक सरकार। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो अध्यक्षात्मक सरकार, ये ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। तो मित्रों, वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट अगला, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संप्रभुता। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? तो संप्रभुता। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन का आंसर क्या है हमारा। अगला है हमारा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा, सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र। निम्न भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र।
ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत का, भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संविधान की प्रस्तावना। निम्नलिखित में से कौन भारत की धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? संविधान की प्रस्तावना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। भारतीय संविधान के प्रस्तावना में जिन उद्देश्यों, जिन आदेशों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। किसमें की गई है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी, मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्यायों में, अध्याय में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन उद्देश्यों एवं आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। किसमें? मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आर्थिक स्वतंत्रता। भारतीय संविधान के प्रस्ताव में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? आर्थिक स्वतंत्रता। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान के प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे, तो कौन कौन से? तो option number A, num, option number A में वन, टू और थ्री, यानी समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये तीनों शब्द जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। संविधान में दिया गया आमुख है, क्या है? इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। डी में क्या है? दूसरा महत्वपूर्ण है और इसकी उपयोगिता है। संविधान, संविधान में दिया गया आमुख क्या है? महत्वपूर्ण है और इसकी उपयोगिता है। तीसरा क्या है? शासन करने के उद्देश्यों को उल्लेखित करता है। और चौथा क्या है? संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। संविधान में दिया गया आमुख क्या है? महत्वपूर्ण है और इसकी उपयोगिता है। शासन करने के उद्देश्यों की उल्लेखित करता है। संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। इसका ऑप्शन नंबर डी जो है सही होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान के प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कब किए गए थे? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान के प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट अगला, सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत जाना जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? सार्वभौमिकता। सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव, यह सिद्धांत जाना जाता है सार्वभौमिकता में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं।
भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लाया गया, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रूस पूर्व सोवियत संघ के संविधान से। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार लाया गया कहाँ से? रूस पूर्व सोवियत संघ के संविधान से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व देने में भारतीय संविधान निर्माता निम्नांकित उदाहरणों से प्रभावित हुए थे। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आयरिश यानी आयरलैंड के गणतंत्र से। राज्यसभा के गठन में प्रतिभा, अनुभव एवं सेवा को प्रतिनिधित्व में भारतीय संविधान निर्माता निम्नलिखित उदाहरणों से प्रभावित हुए थे, आयरिश यानी आयरलैंड गणतंत्र से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। और लास्ट क्वेश्चन बचा है, शून्यकाल संसदीय व्यवस्था किस देश की देन है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत की। ये भी मेंस में पूछा गया है। तो मित्रों ये 28 क्वेश्चन थे, बिना समय गवाए हुए हमने इनको आपको अच्छे से रिवीजन करा दिया, प्रैक्टिस करा दी है। अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर कमेंट, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना और मित्रों को शेयर करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।